हेलो गाइस, तो हम लोग अब एक नया एल्गोरिथम स्टार्ट करने वाले हैं जिसको हम लोग बोलते हैं boosting एल्गोरिथम्स। ऑब्वियसली हमारे प्रीवियस वीडियो में हम लोग ने देखा था कि what is random forest, what is bagging technique और उनमें से कैसे एक्चुअली रैंडम फॉरेस्ट एक पर्टिकुलर डेटा सेट को ट्रेन करता है, कैसे रिप्लेसमेंट सैम्पल सैम्पलिंग और सॉरी रो सैम्पलिंग और फीचर सैम्पलिंग कैसे होता है और उसके थ्रू हम लोग कैसे पैरेलली बेस लर्नर्स को ट्रेन करते हैं और अपने मॉडल से प्रेडिक्शन करते हैं। तो हम लोग ने कंप्लीट कर दिया था रैंडम फॉरेस्ट रिग्रेशन और क्लासीफायर के बारे में। अब चलिए जानते हैं boosting टेक्निक, जो ये second category of ensemble techniques हैं। और boosting में हम लोग ये तीन एल्गोरिथम पढ़ने वाले हैं, अडा बूस्ट, ग्रेडियंट बूस्ट और एक्सजी बूस्ट। हम लोग एक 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 करके कवर करेंगे। इस वीडियो में हम लोग सिर्फ फोकस करेंगे boosting क्या होता है, ठीक है, boosting टेक्निक क्या होता है, इसके बारे में हम लोग फोकस करेंगे। उसके बाद अपने नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे कि अडा बूस्ट क्या होता है और इसका वर्किंग क्या है, ठीक है। तो चलिए boosting tehcniques के बारे में समझते हैं। बट उससे पहले हम लोगों को ये समझना बहुत ही ज़रूरी है कि हम लोग ने ऑलरेडी ये डिस्कशन किया हुआ है, राइट। decision tree में अगर आप कोई प्रॉब्लम स्टेटमेंट सॉल्व करने की कोशिश करेंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट जो अपने decision tree होते हैं वो डेटा सेट को पूरा लीफ नोड तक स्प्लिट कर देते हैं, है ना। लेट्स से कि ये मेरे लीफ नोड्स हैं और इसमें से लीफ नोड्स कौन कौन से होंगे, ये होंगे, ये होंगे, राइट, ये होंगे, ये होंगे, राइट। अब जब ये लीफ नोड्स तक पूरा decision tree स्प्लिट कर रहा है, एक प्रॉब्लम decision tree के साथ क्या हो सकता है, उसको हम लोग बोलते हैं ओवरफिटिंग, ओवरफिटिंग, राइट। अब ओवरफिटिंग का केस क्या होता है कि ट्रेनिंग accuracy मेरा बहुत ही ज़्यादा है, ठीक है, और जो हमारा टेस्ट accuracy है, टेस्ट accuracy वो थोड़ा कम है, ठीक है, या बहुत ही कम है, ठीक है। तो ओवरफिटिंग में यही केस होता है। सिंस हमारा ये जो decision tree है पूरा स्प्लिट हो गया रहता है completely till the leaf node, इसका मतलब ये पूरा ट्रेनिंग डेटा, और ये जो स्प्लिट होता है ये बेसिकली ट्रेनिंग डेटा के लिए होता है, राइट। तो यहाँ पे मेरा जो डेटा यूज होगा वो ट्रेनिंग डेटा के लिए यूज होगा। तो इस तरीके से जब स्प्लिट होता है अपना decision tree तो पूरा का पूरा ट्रेनिंग डेटा को ये रेक्टिफाई कर लेता है, मतलब बहुत ही अच्छी तरीके से उससे ट्रेन हो जाता है। बट जब भी हमारा कोई न्यू टेस्ट डेटा आया वहां पर ये प्रॉब्लम दे देता है और वहां पर टेस्ट accuracy का प्रॉब्लम, टेस्ट accuracy का वैल्यू लो हो जाता है। ये हम लोग ने डिस्कशन कर लिया था अपने पिछले वीडियो में। अब इसके चलते जो हम लोग decision tree यूज करते हैं उसके चलते हमको क्या क्या आएगा, low bias and high variance. ये लो बायस और हाई वेरिएंस किसके लिए हम लोग बोलते हैं? बायस हम लोग स्पेसिफिकली बोलते हैं अपने ट्रेनिंग accuracy के लिए, राइट। अगर इसका ट्रेनिंग accuracy बहुत ही हाई है तो हम लोग बोलेंगे लो बायस, अगर इसका टेस्ट accuracy बहुत कम है तो हम लोग इसको बोलेंगे हाई वेरिएंस। अब इन दोनों को बेसिकली हम लोग क्या करते थे, रैंडम फॉरेस्ट अप्लाई करने के बाद, रैंडम फॉरेस्ट अप्लाई करने के बाद which is nothing but which is a combination of decision tree, ठीक है। और रैंडम फॉरेस्ट जैसे अप्लाई करते थे तो हम लोगों को स्पेसिफिकली क्या मिलता था, यहाँ पे हम लोगों को मिलता था Low bias and low variance, ठीक है, low bias and low variance specifically हम लोगों को यहाँ पे मिल जाता था, ठीक है। इसका मतलब जो ये हाई हाई वेरिएंस है इसको specifically random forest low variance बनाता था with respect to the test data. इसके थ्रू हम लोगों को एक जनरलाइज्ड मॉडल मिलता था, ठीक है। तो अभी मैं फिलहाल रिवीजन ही करवा रहा हूं आपका पिछले वाले जो हम लोग ने डिस्कशन किया था रैंडम फॉरेस्ट के बारे में। अब boosting टेक्निक क्या होता है, और यहां पे आपको इतना पता चल गया कि बैगिंग, ये ये पूरा बैगिंग टेक्निक का मेन चीज है, ठीक है। अब बैगिंग टेक्निक में आपको ये डेफिनेटली पता हो गया कि बेस लर्नर्स को हम लोग पैरेलली ट्रेनिंग करेंगे, राइट। बट अगर हम boosting का बात करें, boosting का बात करें तो यहां पे हम लोग जो decision trees होते हैं ना वो पैरेलली ट्रेन नहीं होंगे। यहां पे जो decision trees होते हैं ये सीक्वेंशियली कनेक्टेड होते हैं, सीक्वेंशियली कनेक्टेड होते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब जो मेरा boosting टेक्निक है, ये boosting टेक्निक भी decision trees ही यूज करता है, बट इंटरनली ये डिसीजन ट्री सब सीक्वेंशियली कनेक्टेड होते हैं, ठीक है। तो लेट्स कंसिडर कि यहां पे मेरा कोई डेटा सेट है, ठीक है। तो ये मेरा हो गया डेटा सेट। तो मैं अगर आपको डायग्राम के पॉइंट ऑफ व्यू से बताऊं तो ये मेरा डेटा सेट हो गया। हम लोग इसके बारे में डिटेल ही जानेंगे जब हम लोग अडा बूस्ट के बारे में जानेंगे, जहां पे हम लोग स्पेसिफिकली मैथमेटिकल उसके फॉर्मूलाज क्या है, इंट्यूशन क्या है, एक स्पेसिफिक डेटा सेट के साथ हम लोग प्रैक्टिस करेंगे। तो ये डेटा सेट क्या होगा, पहली बात तो एक decision tree फर्स्ट में जाएगा। लेट्स से कि this is my decision tree one. अब ये जो डिसीजन ट्री है वन है ना, ये हम लोग इसको बोलेंगे weak learner, weak learner. अब ये क्यों weak learner बोलते हैं हम लोग बात करेंगे अडा बूस्ट के टाइम में। अब ये डिसीजन ट्री से जो भी ये डेटा सेट का करेक्ट प्रेडिक्शन हुआ दैट इज फाइन, रिमेनिंग जो भी रॉन्ग प्रेडिक्शन होता है ना वो नेक्स्ट डिसीजन ट्री को ये भेज देता है फॉर दैट ट्रेनिंग पर्पस, ठीक है। तो ये मेरा गया डिसीजन ट्री टू पे। इसका मतलब डिसीजन ट्री वन से जो भी करेक्ट रिकॉर्ड्स है वो यहीं रह जाएगा, मतलब उसका ट्रेनिंग यहीं पे होगा और उसका आउटपुट भी बेसिकली वो यहाँ पे फाइंड आउट कर पाएगा। बट जो भी रॉन्ग प्रेडिक्टेड डेटा होंगे वो डिसीजन ट्री को ट्रेनिंग डेटा भेज देता है, ठीक है, पूरे डेटा पॉइंट्स भेज देता है। उसके बाद जो थर्ड वाले डिसीजन ट्री आएंगे हमारे, ये भी सीक्वेंशियली कनेक्टेड होगा। तो यहाँ पे जो हम लोग ने डेटा पॉइंट्स भेजा है, लेट्स से कि डिसीजन ट्री टू ने बहुत ही अच्छी तरीके से ट्रेन कर लिया ये डेटा पे, और उसके बाद यहाँ पे भी कोई रॉन्ग प्रेडिक्शन कर दिया, तो क्या होने वाला है, वो जो रॉन्ग प्रेडिक्शन वाला डेटा है वो नेक्स्ट वाले डिसीजन ट्री में जाएगा। ऐसे ही करते करते हम लोगों का डिसीजन ट्री एन सीक्वेंशियली कनेक्टेड होते हैं, वन आफ्टर द अदर। और ये सारे decision tree को हम लोग बोलते हैं weak लर्नर्स, ठीक है। weak लर्नर्स इसलिए बोलते हैं क्योंकि देखिए ये सारे कॉम्बिनेशन को जैसा हम सीक्वेंशियली कंबाइन करेंगे ना, फाइनली हमको एक आउटपुट जो मिलने वाला है वो भी हम लोग देखेंगे। ये सारे लोगों को कंबाइन, ये सारे decision tree को कंबाइन कर देते हैं ना, तब ये फाइनली बन जाता है स्ट्रॉन्ग लर्नर, ठीक है, स्ट्रॉन्ग लर्नर। रैंडम फॉरेस्ट में हम लोग ने बोला था ये बेस लर्नर है, राइट। बट इस केस में जो हम लोगों को आ, जो जो हम लोगों को स्पेसिफिकली अपना मॉडल मिलने वाला है सीक्वेंशियली में, तब इन सबको जब हम कंबाइन कर देंगे तो स्ट्रॉन्ग लर्नर हो जाता है। अगर मैं आपको एक रियल वर्ल्ड एग्जाम्पल दूं, केबीसी, लेट्स से आप चले गए हैं कौन बनेगा करोड़पति में, ठीक है, who wants to be a millionaire, I hope आप लोगों को पता होगा। अब लेट्स से कि आपने हॉट सीट में बैठे हुए हैं, ठीक है, अमिताभ बच्चन के साथ आपने हॉट सीट में बैठे हुए हैं और आप आंसर कर रहे हैं। सडनली आपके पास एक क्वेश्चन आ गया, ठीक है, अब आपको वो आंसर नहीं पता है, ठीक है, आपको वो आंसर नहीं पता है, और लेट्स से कि वो क्वेश्चन आया हुआ है कोई जेनरिक जनरल अवेयरनेस के टॉपिक में, तो ये क्या है, उसलिए अमिताभ बच्चन बोलेंगे आप कुछ कर सकते हैं, आपके लिए ना मैं आपको पांच पांच अलग एक्सपर्टीज दे सकता हूं। तो ये मेरा हो गया एक्सपर्टी वन, ये मेरा हो गया एक्सपर्टी टू, ये मेरा हो गया एक्सपर्टी थ्री, ये मेरा हो गया एक्सपर्टी एन, ठीक है। तो इसका मतलब मेरे पास इतने एक्सपर्टीज हैं। अब मैं क्या करूंगा, जो वो क्वेश्चन है पहला एक्सपर्टी को दूंगा, ये बोलेगा हाय भाई हमें नहीं पता, चलो नेक्स्ट वाले को दो। ये बोलेगा ठीक है मेरे को थोड़ा सा पता है इसका, ये थर्ड वाले को बोला, ये थर्ड decision tree थी, ये बोलेगा ठीक है मेरे को इसके बारे में और ज़्यादा पता है, सेवेंटी परसेंट में कॉन्फिडेंट हूँ। ये बोलेगा मैं ट्वेंटी परसेंट कॉन्फिडेंट हूँ, ये बोलेगा मैं थर्टी परसेंट कॉन्फिडेंट हूँ, और फाइनली वाला बोलेगा मैं फोर्टी परसेंट कॉन्फिडेंट हूँ। तो ये जो कॉन्फिडेंस है ना, हम इसको कंबाइन करेंगे फॉर द ओवरऑल आउटपुट. यही सिंपल फंडा होता है बैगिंग टेक्निक में, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग ये सारा weak लर्नर्स का नॉलेज लेके एक फाइनल आउटपुट में लाते हैं। तो इन सबको, इन जो decision trees हैं, इन सबको कंबाइन कर देंगे तो ये बन जाएगा स्ट्रॉन्ग लर्नर, ठीक है। तो ये है पूरा का पूरा फंडा। आई होप आपको ये समझ में आ रहा हो। तो यहाँ पे weak लर्नर मतलब क्या है, weak learners first of all हम लोग समझते हैं weak लर्नर्स क्या है। weak लर्नर्स मतलब haven't learned much from the training data set, much from the training data set. इतना आप कंसिडर करके चल लीजिए, बाद में आपको मैं डिटेली इसके बारे में बताऊंगा, ठीक है, कि क्यों हम लोग स्पेसिफिकली weak लर्नर्स बोलते हैं। अब आपको एक और चीज बहुत ही इंपॉर्टेंटली समझना पड़ेगा। अब जो हम लोग ने बैगिंग टेक्निक में डिस्कशन किया था, उसमें जो पहला चीज डिस्कशन किया था वो था रैंडम फॉरेस्ट, रैंडम फॉरेस्ट। और ये रैंडम फॉरेस्ट में बेसिकली क्या होता था, आउटपुट जो होते थे मेरे वो होते थे मेजॉरिटी वोटिंग मेजॉरिटी वोटिंग क्लासिफायर से या रिग्रेशन में भी हम लोग यूज़ करते हैं, तो मेजॉरिटी वोटिंग होता था specifically with respect to classification, जहां पे हम लोग एवरेज ऑफ ऑल आउटपुट्स लेते थे, राइट। अब सिमिलरली जो हम लोग boosting tehcniques में यूज करते हैं, अब स्पेसिफिकली boosting tehcniques में हम लोग क्या करेंगे, देखिए हर एक वीक, weak learner बोलेगा ठीक है मैं टेन परसेंट कॉन्फिडेंट हूं मेरे को आउटपुट आता है। decision tree टू बोलेगा मेरे को थर्टी परसेंट कॉन्फिडेंट हूं आउटपुट आता है, ठीक है, ये पर्टिकुलर आउटपुट होगा। डिसीजन थ्री ऐसे कुछ कॉन्फिडेंस बताएंगे, इसको कॉन्फिडेंस को बोलते हैं हम लोग वेट्स, ठीक है। तो यहां पे क्या होगा, जो कॉन्फिडेंस का बात मैं कर रहा हूं ना ट्वेंटी परसेंट थर्टी परसेंट, इसको बोलते हैं असाइनमेंट ऑफ वेट्स। ये वेट्स असाइंड होता है हर एक weak learner के बाद, assignments of weights to the weak learners, ये हर एक weak learner के पास ये पर्टिकुलर वेट होता है, ठीक है। तो फाइनली अगर मैं बात करूं अडा बूस्ट का, ठीक है, अडा बूस्ट पे या बैगिंग कोई boosting tehcniques में बात करूं, ठीक है, यहां पे मैं लिख देता हूं boosting, तो इसका जो फाइनल इक्वेशन जो आपको मिलेगा ना कुछ इस तरीके का मिला। लेट्स से कि this is my function of boosting, तो ये मेरा हो गया मॉडल वन, ठीक है, मॉडल वन यही है, let's consider decision tree one, model one है, मॉडल टू है, मॉडल थ्री है। ये मॉडल वन को हम लोग सीक्वेंशियली यूज कर रहे हैं, मॉडल टू को हम लोग सीक्वेंशियली यूज कर रहे हैं, ऐसे ही करके प्लस करके मॉडल थ्री को भी सीक्वेंशियली यूज कर रहे हैं, प्लस करके ऐसे ही करके प्लस मॉडल एन को भी सीक्वेंशियली यूज कर रहे हैं। अब बट ये जो सीक्वेंशियली यूज करेंगे ना, हम इसके साथ एक और पैरामीटर ऐड कर देंगे और वो पैरामीटर को लिख देंगे alpha one, alpha two, alpha three और अल्फा एन। तो अल्फा एन जो है वो स्पेसिफिकली मल्टीप्लाई हो रहा है स्पेसिफिक मॉडल्स के साथ, ठीक है। और ऑब्वियसली boosting में भी दो टाइप के ही टेक्निक्स होते हैं, हम लोग यूज कर सकते हैं क्लासिफिकेशन के लिए भी और रिग्रेशन के लिए भी, ठीक है, रिग्रेशन के लिए भी। अब अगर मैं बात करूं ये alpha one, alpha two, alpha three क्या है, alpha one, alpha two, alpha three up to alpha N, ये है क्या? ये स्पेसिफिकली आपका कॉन्फिडेंस, नहीं तो वेट्स, वेट्स बोल सकता हूं, राइट, मैं कि हर एक मॉडल बोल रहा है मेरे को ट्वेंटी थर्टी परसेंट पता है ये आउटपुट है, ठीक है, तो इसको हम लोग स्पेसिफिकली बोलेंगे वेट्स। तो इंटरनली जो boosting एल्गोरिथम काम करता है वो सारे मॉडल को सीक्वेंशियली लेता है along with a weights assigned to this, okay. तो ये है पूरा का पूरा फंडा बैगिंग और boosting का, और आई होप आपको boosting और बैगिंग के बीच में डिफरेंसेस पता चल गया। बूस्ट बैगिंग में क्या होता था, हम लोग मॉडल को पैरेलली ट्रेन करते थे इस तरीके से, है ना, पूरा मेरा डेटा सेट इन सबको सैंपल्स जाता था और फाइनली हम लोग एग्रीगेट करते थे फॉर द आउटपुट, ठीक है, फाइनली हम लोग एग्रीगेट करते थे फॉर द आउटपुट। बट इस केस में हमारा मॉडल जो boosting के केस में मॉडल जो है वो सीक्वेंशियली कनेक्टेड होता है इस तरीके से, और फाइनली हम लोगों का आउटपुट मिलता है। और हर एक मॉडल का हम लोग पावर को यूटिलाइज करेंगे विद सम वेट्स, जो भी आउटपुट आपका दे रहा है। बस इतना ही सा फंडा है। अब समझते हैं कि हमारा पहला एल्गोरिथम जो अडा बूस्ट है उसके बारे में अगले वीडियो में, बट आई होप आपको एक अंडरस्टैंडिंग मिल गया हो बैगिंग और boosting के बारे में। So yes, uh, this was it from my side. I hope you like this particular video. I will see you all in the next video. Thank you.